हेलो गाइज, कैसे हो? मैं आपका दोस्त सलीम खान। गाइज आज आपको रेगुलेटर दिखाते हैं। रेगुलेटर तो आपने गाइज बहुत देखे होंगे, लेकिन आपने दो तार वाले रेगुलेटर देखे होंगे, लेकिन आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि तीन तार वाले रेगुलेटर के कनेक्शन कैसे किए जाते हैं। तो देखिए गाइज, ये तीन तारों का रेगुलेटर है। आज हम इसको आपको बताएँगे इसके कनेक्शन किस तरीके से किए जाते हैं। तो गाइज अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो गाइज आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए शुरू करते हैं। तो देखिए गाइज, ये एक तो है ब्लू कलर का तार और एक है रेड कलर का तार और एक है ब्लैक कलर का तार। अब इसके कनेक्शन किस तरीके से किए जाते हैं वो समझिए आप। ये हो गया हमारा सीलिंग फैन का, जो कि हमारे बोर्ड के अंदर हाफ आएगी, तो ये हम उस पर कनेक्शन देंगे। ये होगा हमारा रेड कलर का तार, जो कि हमारा फेस दिया जाएगा, और ये है हमारा न्यूट्रल। क्योंकि गाइस इसके अंदर एक एलईडी दी गई है, जो न्यूट्रल दिया गया है इसका एक्स्ट्रा। तो पहले क्या होता था, हाफ के साथ ही इसकी एलईडी काम करती थी, लेकिन इसमें एलईडी थोड़ा ज़्यादा वर्जन की है, तो इसलिए ये न्यूट्रल जो दिया गया है तो इस पे ये एलईडी पे काम करेगा। तो चलिए मैं आपको चेक करा के दिखाता हूँ किस तरीके से कनेक्शन किए जाते हैं। तो देखिए गाइज, ये हमारे कनेक्शन हो गए। ये हमारा सीलिंग फैन है, जो कि इसमें फिलहाल क्या चलेगा भाई, बल्ब। सीलिंग फैन की जगह पर हमने इस बल्ब का कनेक्शन किया है। ये दो तार हमारे जो है सीलिंग फैन के हैं, और ये हमारा जो है बिजली का फेस रहेगा और ये हमारा न्यूट्रल रहेगा। तो ये देखिए, ये दो तार हम इसमें लगाएँगे और फिर इसको आपको चलाकर दिखाते हैं। तो लगाइए, हाथ बजा के भाई।
बंद करो।
तो देखिए गाइज, ये बल्ब चल रहा है, चला कमती करिए भाई। ये देखिए, अब आपको दिखाते हैं इसके अंदर जो एलईडी लगी हुई है। ये देखिए, ये न्यूट्रल के लिए दिया गया है और इसमें अलग अलग नंबर दिखाई देंगे आपको। ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत रेगुलेटर है और इसके कनेक्शन आप आसानी से कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारे फुल स्पीड है, घटाइए भाई, ये उससे कम हो गई है। ये देखिए,
इससे कम इससे।
तो जो तीन तार वाले रेगुलेटर हैं, आप इस तरीके से इसके कनेक्शन कर सकते हैं।